हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे S C E R T के द्वारा शुरू किए गए रीडिंग कैंपेन के तहत इंग्लिश की worksheet नंबर 34, जो कि क्लास फोर्थ की worksheet है और इसकी डेट है बच्चों 26 फरवरी 2022 और इस worksheet की थीम है लेट्स Recycle plastic. तो बच्चों, आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। तो चलिए इस worksheet को हम स्टार्ट करते हैं। Good morning dear students, hope you are doing well. उम्मीद है कि आप सभी अच्छा कर रहे होंगे। Do you remember Mithu's birthday gift for Montu? क्या आपको, अ, मिट्ठू का बर्थडे गिफ्ट याद है जो उसने मोंटू को दिया था? Wow, in what an interesting way he reused the plastic bottle. और कितने इंटरेस्टिंग तरीके से, कितने अच्छे तरीके से उसने प्लास्टिक की बॉटल को यूज़ किया था और गिफ्ट बनाया था। Today let's read aloud a poem together. तो चलिए आज हम एक साथ मिलकर एक प्यारी सी पोम को पढ़ते हैं। ठीक है बच्चों, पोम का नाम है let's Recycle. Look around, there so much plastic. अपने आसपास देखिए, यहाँ पे बहुत सारा प्लास्टिक है। Let's Recycle, it's fantastic. तो चलिए इस प्लास्टिक को हम Recycle करते हैं और Recycle करना बहुत ही फैंटास्टिक, बहुत ही अच्छा होता है। Don't forget about paper and glass. और Recycle करते टाइम पेपर और ग्लास को बिल्कुल ना भूलें। Recycle together with your entire class. अब आप Recycle करेंगे, आप भी करेंगे और आपके जो क्लासमेट्स हैं वो भी आपके साथ Recycle करेंगे। We shall make sure we never litter. तो हमें, अ, ये मेक श्योर करना चाहिए कि हम इधर उधर कचरा ना फैलाएं। Let's Recycle, we are not quitters. तो चलिए Recycle करते हैं क्योंकि हम किसी चीज़ को बीच में छोड़ने वाले नहीं हैं। When we place our garbage in the right bin, जब हम अपने कचरे को सही, अ, कचरे के बॉक्स में डालते हैं, आप सभी को पता है दो तरह के कचरे के बॉक्स होते हैं, एक ब्लू कलर, कलर का और एक ग्रीन कलर का। तो हमें पता होना चाहिए कि ब्लू कलर में हम कौन सा कचरा डाल रहे हैं और ग्रीन कलर में कौन सा कचरा डाल रहे हैं और उसे हमें चेंज नहीं करना चाहिए। Both of us and nature will clearly win. जब ऐसा हम करते हैं तो हम और नेचर दोनों ही जीत जा-, जाते हैं और हम एक अच्छी लाइफ जीते हैं और हमारे आसपास जो नेचर है वो भी काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होता है। ठीक है बच्चों, तो बच्चों ये पोम तो बहुत ही ज़्यादा प्यारी थी और इसने हमें बहुत सी अच्छी चीज़ें बताई हैं कि हमें पुरानी चीज़ों को Recycle करना चाहिए जिससे हमारी अर्थ सेफ रहे। To keep the environment clean we need to practice the 3 R's every day. तो अगर हम चाहते हैं कि हमारी अर्थ, हमारा इन्वायरमेंट क्लीन रहे तो हमें 3 आर अपनी लाइफ में यूज़ करने हैं। वो कौन-कौन से हैं? फर्स्ट है रिड्यूस, सेकंड है रीयूज़ एंड थर्ड है Recycle.
How can we reduce? तो हम रिड्यूस कैसे कर सकते हैं? The best way to reduce is less use of resources. तो बेस्ट तरीका है रिड्यूस करने का कि हम रिसोर्सेज को कम से कम इस्तेमाल करें। कम से कम इस्तेमाल करने का मतलब है कि जहाँ ज़रूरी है उतना ही इस्तेमाल करें, चीज़ों को वेस्ट ना करें। फॉर एग्जाम्पल रिड्यूसिंग गार्बेज, यानी कचरे को जितना कोशिश करें, जितना कम कर सकें उतना कम करें। सेकेंड आता है recycle. The best way to recycle is to make new products from waste materials. तो Recycle करने का बेस्ट तरीका ये है कि जो चीज़ें हम इस्तेमाल कर चुके हैं उसको चेंज करके नए नए मटेरियल्स बना के उसे हम यूज़ करते रहें। This is why it is important to use recycling bins. और इसलिए ज़रूरी है कि हम रिसाइकलिंग बिन्स का यानी कचरे के बॉक्स का इस्तेमाल करें। How can we reuse? तो हम चीज़ों को रीयूज़ कैसे कर सकते हैं? We can find a new use for something we don't need any more. तो कोई चीज़ जो उसको हमने मान लो कभी ख़रीदा था उसको यूज़ करने के लिए, पर अब हमें उसका यूज़ नहीं करना है क्योंकि हमारा काम हो चुका है, तो हमें नए तरीके ढूंढना ढूंढने चाहिए कि उसको हम और कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं। Like we can plant flowers in old plastic bottles. जैसे कि हमने मान लो पेप्सी की एक बॉटल ली, हमने उसे पेप्सी पी लिया, उसके बाद वो बॉटल को जनरली हम फेंक देते हैं, पर ऐसा ना करके उस बॉटल को हम एक फ्लावर पॉट के रूप में चेंज कर लें और उसमें छोटे छोटे से प्लांट्स लगा लें या फ्लावर्स को ग्रो करें, तो इससे हम क्या करेंगे, उस बॉटल को यूज़ कर पाएंगे, उसको हम रीयूज़ कर पाएंगे। ठीक है, तो इस तरीके से इन थ्री आर्स को फॉलो करके हम अपनी अर्थ को, अपने इन्वायरमेंट को क्लीन रख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है read the following statements, make a smiley for the statement which can help us to follow the three R's and sad smiley which can not. तो हमें हैप्पी वाला स्माइल बनाना है जहाँ पे हम थ्री आर का यूज़ कर सकते हैं और सैड वाला बनाना है जहाँ पे हम यूज़ नहीं कर सकते हैं। फर्स्ट है take your own shopping bags to the supermarket. तो हम अपना खुद का शॉपिंग बैग लेकर जा सकते हैं सुपरमार्केट में, करेक्ट है, तो यहाँ पे हम स्माइली फेस बनाएंगे। ठीक है, सेकेंड है buy food with a lot of plastic boxes. Buy food with a lot of plastic boxes मतलब इसका ये है कि आपको वो खाने खरीदने चाहिए जो कि प्लास्टिक के बॉक्स में जनरली पैक होते हैं। तो नहीं, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि अगर हम ऐसा करते हैं तो प्लास्टिक बॉक्स हम ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे होंगे। ठीक है, थर्ड है turn the water off when you brush your teeth. तो जब आप, आप जब आप ब्रश कर रहे होते हैं, अपने दांतों को साफ़ कर रहे होते हैं, तो उस वक्त आपको जो टैब है, जो पानी का टैप है, उसको बंद करना चाहिए। तो बिल्कुल करेक्ट बात है, तो हम यहाँ पे स्माइली बनाएंगे। फोर्थ है buy plastic bags every time you go to the supermarket. तो जब भी आप सुपरमार्केट में जाते हैं तो आपको प्लास्टिक बैग खरीदना चाहिए। तो बच्चों ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि हमें अपना खुद का जूट का बॉक्स या कोई दूसरा ऐसा बैग लेकर जाना चाहिए जिससे हम इन्वायरमेंट को पॉल्यूट ना करें। नेक्स्ट है put all the garbage in one bin. क्या हमें सभी गार्बेज को, सभी कचरे को एक ही बॉक्स में डालना चाहिए?
तो नहीं, क्योंकि अलग अलग तरीके का बॉक्स होता है और अलग अलग तरीके से हमें उसको यूज़ करना चाहिए। नेक्स्ट है use a plastic box as a stationery box. तो हमें plastic box as a stationery box use करना चाहिए। तो बच्चों, हमें जनरली स्टेशनरी बॉक्स के लिए भी हमें ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करना चाहिए जिसको हम Recycle कर सकें। तो इसको भी हम सैड स्माइली बनाएंगे। नेक्स्ट है buy products made from recycle materials. तो हमें ऐसे प्रोडक्ट खरीदने चाहिए जो कि Recycle मटीरियल से बने हैं। तो बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि ऐसा अगर हम करते हैं तो उससे क्या होगा बच्चों कि हम एक ही चीज़ को बार बार यूज़ करेंगे, नई चीज़ों को हम यूज़ नहीं करेंगे और इससे हमारा इन्वायरमेंट क्लीन रहेगा। अब आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि बच्चों को प्लास्टिक के नुकसान के बारे में अवगत कराएं और स्वयं भी प्लास्टिक के थैलों के बजाय कागज़ या कपड़े के थैलों का प्रयोग कीजिए। तो बच्चों, ये थी आज की हमारी इंग्लिश की worksheet एंड I hope आप सभी को ये worksheet बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी। और बच्चों, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.